आपका स्वागत है आए नजर डालते हैं आज की हेडलाइन्स पर मदरास हाई कोट का बड़ा बयान कहां पिंजरे का तोता सी बी आई उसे रहा करें भारत ने अफगान नागरिकों के लिए आपात कालीन ई वीजा की घोशना कई महर्म का जुरूस कवर कर रहे पत्रकारों की पिटाई करने वाले पुलिस अधिकारी के खिलाफ कारवाही का देश कोविड वैक्सीन अमीर देश लगवा रहे तीसरे ड कारे में एक बड़ी टिपनी करते हुए कहा है कि सी बी आई पिंजरे का तोता बनकर रह गया है उसे रहा किया जाना चाहिए दरसल पिछले कुछ सालों में सी बी आई ने विपक्ष के काफी नेताओं के खिलाफ केस दर्चकर जाच आगे बढ़ाई है जिससे लेकर भी उस ब्यूरो आफ इन्वेस्टिकेशन है आई ये सुनते हैं मदरास हाई कोट के बयान पर वरिष्ट पत्रकार अबिसार शर्मा का क्या कहना है मदरास हाई कोट ने एक सخت आदेश में कहा है कि तोते को आज़ाद करो तोते यानि सी बी आई को आज़ाद दो उससे बिलकुल चुनाव आयोग जैसी स्वायत तता दो ये मोदी सरकार की मुपे करारा था माचा ऑज़ा है क्योंकि साथ साल के अंदर अब जाकर आपको मदरास हाई कोट कहरा है कि सी बी आई को आज़ाद करो आपके स्क्रीन्स पर हिंदोस्तान की एक खबर तोते को आज़ाद करो CBI को दो चुनाव आयोग जैसी स्वायतता हाई कोट की केंदर सरकार को सलह खबर किया है दोस्तों मैं पढ़के सुनाना चाहता हूँ दरसल मुद्दा ये हो रहा है कि CBI कही न कही भारती जनता पार्टी की पिछलगू बन गई है वो उसका राजनीतिक एजिंडा पूर्ती करने का एक जरिया बन गई है क्या कहा गया है अदालत में आपके स्क्रीन्स पर CBI पर BJP सरकार का कंट्रोल इधर CBI ने बीते कुछ सालों में विपक्ष के काफी नेताओं की विरुद्ध मामले दर्ज कर जाँच आगे बढ़ाई है जिसे लेकर भी उस पर भाजपा सरकार के नियंतरन का आरोप लगता रहा है मदरास हाइकोट ने कहा कि एजंसी की स्वायतता तभी सुनिश्चित होगी जब उसे वैधानिक दर्जा दिया जाएगा मदरास हाइकोट ने कहा कि भारत सरकार को CBI को जादा सजादा अधिकार और शक्तियां देने के लिए एक अलक अधिनियम बनाने के लिए विचार करने का निर्णे का निर्देश दिया जाता है ताकि CBI केंदर के प्रशासनिक नियंतरण के बिना का र्यात्मक स्वायतता के साथ अपना कार कर सके यानि की मदरास हाई कोट का यादेश बहुत माएने रखता है कि आप नए सेट अफ कानून लाएं और उस सेट अफ कानून के अंतरगत CBI जो है वो स्वायत तो हो सके बिल्कुल चुनावायोग की जरिए मैं मदरास हाई कोट के इस आदेश का स्वागत करता हूँ और इसका तहे दिल इज़त करता हूँ मगर मेरी कुछ आशंका हैं दोस्तों या आंदोलन याद है आपको अन्ना आंदोलन लोकपाल को लेकर आंदोलन था इस आंदोलन के पीछे RSS की ताकत भी थी पूरा का पूरा विवेकानंद फाउंडेशन यानि की राश्च्वे सुरक्षा सलहकार का विवेकानंद फाउंडेशन अजीद दोभाल का विवेकानंद फाउंडेशन इस आंदोलन के पीछे की ताकत थी इस आंदोलन के अंदर असल मांग हुई थी लोकपाल बिल की लोकपाल बिल लाए जाने की मजबूती के लिए पिछले साथ सालों में क्या हुआ बताईए लोकपाल की आप कुछ गूंज सुनाई देती है अन्ना तो चलो गायब हो गए मोधी सरकार भारती जन्ता पार्टी जो की लोकपाल आंदोलन पर सवार होके सत्ता में आसीन हुई थी आजकल लोकपाल की कौन बात करता है बताईए तो कहने का प्रयास मैं ये कर रहा हूँ दोस्तों कि इस देश में कई चीजों की बात की गई मगर पिछले साथ सालों में उन्होंने भुला दिया अब मदरास हाई कोट क्या कह रही है कि हमें चुनाव आयोग जैसी स्वायतता लाना है जिस तरह की आटोनिमी चुनाव आयोग की है उसी तरह की आटोनिमी होनी चाहिए तो मैं आपके सामने एक प्रमार देना चाहता हूँ क्या आप जानते हैं वैसे आप लोगों में से कई लोग जानते होंगे अशोक लवासा लोग सभा चुनावों से पहले ये तीन चुनाव आयोगतों में थे क्या आप जानते हैं कि अशोक लवासा की भी जासूसी करवाई जा रही थी पेगसिस के जरिये उनके फोन का भी कथित तोर पर हैकिंग हुई थी ये खबर आपके सामने देखिए अशोक लवासा का क्या दोश था दोस्तों अशोक लवासा का ये दोश था कि प्रधान मंतरी नरेंडर मोदीर और अमिच शाह ने शुनाव आयोग के दिशा निर्दोशों का जब जब उलंगन किया ये आदमी जो है सामने आकर खड़ा हो गया था इसने सवाल उठाए थे केंदर सरकार से और उसके बाद क्या हुआ इंकम टाक्स के जरिए इनके परिवार को परिशान किया गया सीबियाई के जरिए परिवार को परिशान किया गया और यही नहीं पेगसिस मामले में उनका नाम सामने आया है कि अशोक लवासा के फोन की हाकिंग का प्रयास हुआ या हाकिंग हो गई मैं फिर पूछना चाहता हूँ मदरास हाई कोट से अगर आप कह रहे हैं कि CBI को स्वायतता मिलनी चाहिए अटोनमी मिलनी चाहिए तो मुझे बताने का प्रयास करें कि अगर चुनाव आयोग जैसी आपको स्वायतता या चुनाव आयोग जैसी आपको आज़ादी चाहिए तो क्या इसके कोई माइने हैं भारत ने अफगानिस्तान में तालिबान के एक अबजे के बाद मौझूदा हालात को देखते हुए मंगलवार को घोशना की कि भारत यहां आने की इच्छा रखने वाले अफगान नागरिकों के लिए एक आपात कालिन ई वीजा जारी करेगा किसी भी धर्म के सभी अफगान नागरिक ई आपात कालिन एवं अन्य वीजा के लिए आनलाइन आवेदन कर सकते हैं और नई दिल्ली में उनकी अरजियों पर कारवाही होगी अफगानिस्तान में तालिबान के सत्ता पर घबजा जमाने के दो दिन बाद यह घोशना की गई ग्रहम अंतरीन के एक प्रवक्ता ने कहा कि ग्रहम अंतराले ने अफगानिस्तान में मौझूद मौझूदा हालत को देखते हुए वीजा प्राबधानों की समीक्षा की है भारत में प्रवेश के लिए वीजा अरजियों पर जल्द फैसला लिने के लिए यी आपातकालीन इवम अन्य वीजा की नई श्रेणी बनाई गई है अधिकारियों ने बताया कि अफगानिस्तान में भारत के मिश्णों के बंद होने के कारण वीजा के लिए ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है और नई दिल्ली में अरजियों की जाच की जाएगी उन्होंने बताया कि शुरुआत में वीजा च्छे महीने की अबदी के लिए दिया जाएगा आपको बता दे कि 20 साल बाद अफगानिस्तान से अमेरिका की सेना हटने के बाद तालिबान ने देश पर घबज़ा कर लिया है जिसके बाद से हालात भयावे बने हुए हैं आलम ये है कि लोग एरपोर्ट पर हजारों लाखों की तादाद में जमा हैं और उडान भरने वे फ्राइट से खुद को बान कर भी वहां से निकलना चाह रहे हैं जिसकी वज़ा से अब तक करीब दस लोगों की मौत भी हो चुकी है अगली ख़बर जमो कश्मीर से है जहां के पुलिस महानी देशक जिलबाग सिंग ने शहर में महरम का पारम पर एक जलूस कवर कर रहे पत्रकारों के साथ अच्छाबनी वेवार करने वाले एक पुलिस अधिकारी के खिलाफ ततकाल कारवाही का बुदवार को आदेश दिया है पुलिस ने यहां महरम जलूस की रिपोर्टिंग कर रहे पत्रकारों के एक सम्हू पर मंगलवार को लाठिया चलाई थी और उन्हें मारा पीटा था विबिन वर्गो द्वारा उसकी आलोशना भी की जा रही है जम्हू कश्मीर पुलिस ने अपने आदिकारी क्विटर हैंडल पर कहा कि जम्हू कश्मीर के डीजीपी दिलबाग सिंग ने कल श्री नगर में कुछ मीडिया पत्रकारों के साथ अच्छापनी वेवार को गंभीरता से लिया है SSP श्री नंकर ने दोश पुलिस अधिकारी के खिलाब तत्काल कारवाही का निर्देश दिया है पुलिस ने महौरम के दस दिन के शोक के आठवे दिन पारम पर एक जलूस निकानने की कोशिश कर रहे कुछ शिया मुसल्मानों को शहर के जहांगीर चौक पर हिरासत में ले लिया था और पुलिस पर जलूस पर आसू गैस से हमला करने के भी इल्जाम लगाये जा रहे है मीडिया कर्मी जब इस सब को कवर कर रहे थे तो उस वक्त पुलिस ने उन पर कारवाई करते हुए लाठिया चलाई लाठियों से लैस पुलिस कर्मियों ने कुछ पत्रकारों को पीटा और उनके उपकरन भी तोड़ दिये इन पत्रकारों में अधिकतर फोटो एव वीडियो जर्नलिस्ट थे कोरोना वाइरस वैक्सीन को लेकर गरीब देशों में हलचल मची हुई है जहां एक तरफ विक्सित और अमीर देश वैक्सीन की दीसरी डोस के लिए तयार है वहीं दक्षीन अफरीका जैसे आर्थिक रूप से कमजोर देशों में एक बड़ी आबादी को अभी तक पहली डोस भी नहीं मिली है ऐसे में इस गैर बराबरी को लेकर सवाल उठ रहे हैं इसी मामले पर निज्सक्लिक के आईडिटर इन शीफ प्रबीर पुरकायस था ने डॉक्टर सथिजीत रच से बातशीत की है आए सुनते हैं सथिजीत बरीपली तस पिक्चर वाइ प्रडिक्शन बेट्वाइज को रूप इस बातशीत की है प्रडिक्न प्रडिकन ठ trata ने टे टरे questionnaire, प्रटार में between the devil and the deep sea is what is the issue is, are we going to look at global public health or is each nation going to worry वढ़ पुलिक होगे हो जो the consequences for global public health have. So the rich countries are clearly making the argument that because the delta variant is well protected against as far as serious illness and death are concerned by their current vaccines but perhaps not as well protected by against transmission, therefore they say in order to cut our transmission down we need a third dose and therefore we can't give these vaccines to other needy countries which haven't even had first dose and therefore we are in this situation where the public health needs of rich countries of the global north are trumping very evocative verb the public health the fundamental public health needs of countries of the global south and the reason why we have arrived at this point is a consequence of the capitalist logic of covid vaccine invention and development and production programs where rather than doing a worldwide open inclusive development comparative testing manufacture and deployment and distribution under the who's aegis as the who had offered to do in in the early months of the pandemic we have opted for the capitalist logic of big pharma primarily mediating this and the consequence is that what we have is big pharma encouraged steady fragmentation of covet related public policies into nationalist approaches where the global north reserves early effective vaccines for itself and the global south is supposed to deal with its own problems with a little bit of overflow charity as it were this is the sorry state of affairs that we have landed in in other words scarcity of vaccines and the necessity for higher profits and that is the logic of capital as opposed to the means of public health which means availability of vaccines for everybody absolutely and this is perhaps the first time in the world we have taken an approach of this kind on the question of vaccines particularly those which have worldwide ramifications this is not what we did in polio this is not what we did in smallpox we have done it for smaller diseases yes but not for such major public health issues and i think that is the tragedy of our current times covid-19 मरीजों के ठीक होने की दर्श सतानवे दशमलव पांच दो प्रतिशत दर्श की गई है जो मार्श 2020 के बाद सबसे अधिक है के इंदर स्वास समंत्राले के ताजा आकडों से यह जानकारी मिली है बुदवार सुबार आट बज़े जारी किये के आकडों के मताबिक संक्रमन से 440 मरीजों की मौत के बाद मृतिकों की संक्रमन की बढ़कर 432,519 हो गई है स्वास समंत्राले ने कहा कि 14 धीन मरीजों की संक्या घटकर 3,67,415 रह गई है जो 148 दिनों में सबसे कम है यह संक्रमन के कुल मामलों का 1.14 प्रतीशत है जो मार्श 2020 के बाद सबसे कम है लगतार 52 दिन से देश में COVID-19 के द्यानिक मामले 50,000 से कम आ रहे हैं पिछले 24 घंटों की अबधी में इलाज करा रहे मरीजों की कुल संक्या में 2,431 मरीजों की कमी हुई है मंगलवार को COVID-19 के लिए 17,97,569 नमूनों की जाच की गई जिसके बाद देश में कुल जाच की संक्या बढ़कर 49,84,27,083 हो गई है दैनिक संक्रमन डर 1,96 प्रतीशत दर्च की गई पिछले 23 दिनों से यह 3 फीसिदी से नीचे रही है स्वास मंत्राले के मताबिक सापताहिक संक्रमन डर 1,95 प्रतीशत दर्च की गई पिछले 54 दिनों से यह 3 फीसिदी से नीचे रही है आगोड़ो के अनुसार बिमारी से स्वस्थ होने वाले लोगों की संक्या बढ़कर अब 3.14.85.923 हो गई है जबकि मृत्यूदर 1.34% है मंतराले ने बताया कि राश्टरबापी टीका करन अभियान के तहत अब तक COVID-19 टीकों की कुल 56 करोड खुराक दी गई है आज के लिए रॉंड अप में बस इतना ही हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं हमें फेस्बुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें और साथ ही यूट्यूब पर सबस्क्राइब करें न्यूस क्लिक देखने के लिए शुक्रिया